नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिकाधूरिया कोरोना वारुस संक्रमन का प्रकोप एक बार फिर देश में बढ़ने लगा है वहीं बॉलिवुड स्टार्स के कोरोना संक्रमित होने की खबरे भी सामने आने लगी है अरजुन कपूर और शिल्पा शिरोडकर के बाद अब नोरा फतेही भी कोरोना संक्रमित हो गई है इस बात की जानकरी खुद नोरा फतेही ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट के जरिये दी है नोरा फतही ने जानकारी दी है कि वो कोरोना से संक्मित हो गई है और इसने उन्हें बुरी तरह प्रभावित किया है उन्होंने फैन से सुरक्षित रहने को कहा है इस तरह एक के बाद एक बॉलिवुड हस्तियां भी कोरोना वारस की चपेट में आ रही है आपको बता दे नोरा फतही ने कोरोना संक्मित होने की जानकारी देते हुए अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पर लिखा हेलो दोस्तों बदकिस्मती से मैं इस समय कोरोना से लड़ रही हूँ उन्होंने कहा कि इमानदारी से कहूँ तो इसकी बहुत बुरी मार मुझ पर पड़ी है मैं बिस्तर पर हूँ और कुछ दिनों के लिए डॉक्टरों की देख में रहना होगा नोरा ने अपने पोस्ट में लिखा कि सुरक्षित रहें और उमीद करती हूँ कि आपने मास्क पहना होगा ये बहुत तेजी से फैलता है और किसी को भी संक्रमित कर सकता है नुरा ने अपनी पोस्ट में आगे लिखा कि ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है मैं इससे जंग लड़ रही हूँ और इस समय यही सबसे एहम भी है आपकी सेहत से जरूरी कुछ भी नहीं अपना ध्यान रखें और सुरक्षित रहें आपको बता दे कि बॉलिवूर सितारों का कोरुना वारस संक्रमित होने का सिलसला लगातार जारी है नुरा फतही से पहले अर्जुन कपूर, रिया कपूर के भी कोरुना वारस संक्रमित होने की खबरे सामने आई थी उनसे पहले करिना कपूर और अमरिता अरोडा भी कुरुनल संक्र में थो गई थी हलाकि अब वो ठीक हो चुकी है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वन इडिया हिंदी के साथ